हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तर माई यूटुब चैनल लेट्स क्रेट मेहंदी मैं इस चैनल में आपके लिए मेहंदी का ट्यूटरियल स्टार्ट कने जा रही हूं यह मेहंदी क्लासेज उन लोगों के लिए बेस्ट है जो बेगिनर्स है और श्राच से मेहंदी सीखना चाहते ह हैं इस सेरीज में हम बेसिक टो एडवांस लेवल की मेहंदी बिनाना सीखेंगे और ट्रस्ट में गाइस क्लासेज के एंड तक आप कपी इंप्रूव कर चुकी होंगे अपनी मेहंदी में और गाइस हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे पैंसल से क्योंकि कोन से अभी हम इस स्टार्ट नहीं कर सकते क्योंकि जो बिगनर्स होते हैं उन्हें को फुल करने में प्रॉब्लम होती है इस जब से हम पहले पैंसल से बढ़ाएंगे और इसके बाद ही हम फिर नेक्स लेवल पे जाएंगे को उन्से मेहंदी बनाना सीखेंगे तो चले गाइस वर्स्ट क्ला लाइन्स में इस प्रकार से एक एकवल लाइन को क्रियेट करनी है इस प्रकार से हम लाइन्स को क्रियेट करते चलेंगे इस प्रकार से अगर हमें फिलिंग करनी है तो हम लाइन्स की इस प्रकार से फिलिंग करते विए आगे बढ़ेंगे यह तो हुआ फर्स्ट लाइन्स बनाना सेकेंड हम देखते हैं हम्स बनाना क्या हम्स कैसे बनाते हैं इस प्रकार आपको एक्वली फॉर्म में मुझ कटे जाना है अभी आपके स्टार्टिंग स्केज है इसलिए आपको यह प्रैक्टिस करनी पड़ीगी और जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे यह आपसे इक्वली फॉर्म में बनते चलेए नहीं जाएगा इस प्रकार से आपको हम क्रेट करने हैं नेक्स्ट रहते हैं हम डॉट्स पर क्या आपको डॉट्स किस प्रकार से प्रेट करना है सो डॉट्स बनाने के लिए सबसे पहले आप इस प्रकार से भी बना सकते हैं सेकेंड आप एक सर्कल बनाएंगे और उसको फील करेंगे या दो अंदर से बाहर की ओर यह हमने आभी जो फीलिंग किये यह अंदर से बाहर की ओर किये नेक्स्ट इस सर्कल बनाएंगे हम और उसको हम करेंगे बाहर से अंदर की ओर फीलिंग लुट्स आपको फिर से ट्राइक करना है सिर्कल बनाना है तो इस प्रकार से हम डॉट्स को कंप्लीट करेंगे नेक्स्ट इस पाइरल स्पाइरल के लिए वहीं सेम प्रोसेस हम अपनाएंगे अंदर से बाहर और बाहर से अंदर की ओर तो सबसे पहले हम करते हैं इस पाइरल के लिए अंदर से बाहर की ओर आपको जिपना बड़ा पाइरल रखना है आप उतना बड़ा पाइरल रख सकते हैं यह तो अंदर से बाहर की ओर इस प्रकार से जब इस प्रकार से स्पारिल हम त्यार करेंगे नेक्स्ट हम बनाएंगे सरकल इस प्रकार से हमें सरकल त्यार करना है अगर आप से नहीं बन पाता कि आप पूरी तरह से पैंसिल को बीना उठाए सरकल बनाए इस प्रकार से आपको नहीं बन पाता है तो आप पहले आधा सी यहां बना सकते हैं अलफाबेट और उसी को फिर कवर करते हुए आप हाफ सी फिर से बना सकते हैं इस प्रकार से भी हम एक सरकल को कम्प्लीट कर सकते हैं हमें बना रहा है आप हैमिस्फियर इसे या तो आप कह सकते हैं उल्टा यू इस प्रकार से आप बना सकते हैं हेमिस्फियर इस प्रकार से इनिये इस प्रकार से हमने हमिस्फियर को बनाया अब नेक्स्ट बनाएंगे हम लीव इस हम लीव बनाना सीखेंगे अब यह फर्स टाइप हो गया हमाई लीव का सेकंड टाइप होगा इस प्रकार से जब आप महन्दी में एक प्लाल क्रियेट करते हैं तो उसकी लीव को आप इस प्रकार से डिजाइन करते हैं नेक्स्ट इस आप इस प्रकार से एक कलश के आकारम की लीव बना सकते हैं इस प्रकार से एक लीव बना सकते हैं एंड नेक्स्ट इस प्रकार की लीव को आप अपने महन्दी की डिजाइन में क्रियेट कर सकते हैं अब हम बनाते हैं कुछ लीव यह हमारी कुछ लीव से इस प्रकार से हम बनाते जाएंगे इस प्रकार से इस प्रकार की अपनी लीव देखी होगी जब हम रोज का प्लांट देखते हैं उसकी जो लीव से होती है इसी प्रकार से उसमें एजस निकले वे होते हैं इस प्रकार से सब्सक्राइब तो गाइस जो मैंने आपको सर्कल बताया था इसका अगर हमें हाफ सर्कल बना रहा होता है तो हम हाफ सर्कल किस प्रकार से क्रेट करते हैं वह भी आई हम देख लेते हैं तो हम बनाएंगे आप हाफ सर्कल तो हाफ सर्कल बनाने के लिए फर्स्टली हम यहां से कुछ लाइन को ड्रॉप कर लेते हैं इस तरीके से अगर आपको हाफ सर्कल बनाना है तो आप हाफ सर्कल बना सकते हैं यह हुआ हमने फिर्स्ट हर्फ सिर्कल क्रियेट किया है आज हमने फिर्स्ट क्लास में पढ़ेंगे कुछ और बेसिक इसके पैटर्स पढ़ेंगे और हम इस सेरीज में बेसिक टू एडवांस क्लासे सीखेंगे और लास्ट क्लास तक आप काफी अच्छे से इंप्रूव कर पाएंगे और काफी अच्छे से आप मेंदी सीख पाएंगे तो अमीद किर्टियों कि आपको आज का वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और यदि आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज कमेंट में कमेंट कीजिए सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए एंड मेरी वीडियोज को शेयर कीजिए थैंक्स पर वाचिंग